आशा की दुनिया प्रस्तावना। एक समय की बात है, जब एक छोटे से गांव में एक रहस्यमयी पेड़ था। इस पेड़ की छाया में बसी एक दुनिया थी, जिसे लोगों ने आशा की दुनिया कहा। इस दुनिया का राज था कि जो कोई भी इसे छूता, उसे अपने सबसे बड़े सपने पूरे होते थे। संवाद एक, नैरा, गांव वाली।
नैरा।
ऐसा कैसे हो सकता है? क्या यह सच है?
ऋतिक उत्सुकता भरे साथ।
हाँ, नैरा। लोग कहते हैं कि इस पेड़ की छाया में सब संभव है।
आकाश।
मैं इसे छूना चाहता हूं।
नैरा।
ध्यान रखो आकाश, सपने सच हो सकते हैं, लेकिन इतनी आसानी से नहीं।
कहानी का आरंभ। एक दिन आकाश ने साहस करके वह पेड़ छू लिया। सबके सामने ही पेड़ ने उसे एक राजमंदी दुनिया में ले जाया। वहां उसने अपने सबसे बड़े सपने देखे, जो उसके जीवन की आगे की कहानी का आरंभ बने। आकाश।
यहां सब कुछ किसी भी संभावना से ऊपर है।
गौरव, सहयोगी।
हमें इस नए सफर को मिलकर अनभिज्ञ दर्शन करने का अवसर मिला है।
आशा का अविरल स्रोत। आकाश ने आशा की दुनिया में बहुतंत्री और अद्वितीय प्राणियों से मिलकर अपने सपनों की मीटिंग्स किए। एक अद्भुत वन्यता और आशा की भरमर ने इस दुनिया को और भी खास बना दिया। नैरा।
देखो, आकाश ने हमारी आशाएं सच कर दी।
आकाश।
इस सफर ने मेरे जीवन को सर्वोत्तम रूप से महत्वपूर्ण बना दिया है।
बदलती स्थितियां। लेकिन जैसा कि सभी कहानियों में होता है, इस कहानी में भी संघर्ष और परीक्षण आए। आकाश ने एक दिन देखा कि आशा की दुनिया में एक अंधकार छाया है। आकाश।
क्या हुआ यहां? ये कैसे हो सकता है?
महिमा, आशा की दुनिया की रानी।
सब संभावनाएं बनाए रखना मुश्किल होता है, आकाश। लेकिन तुम्हें इससे निराश नहीं होना चाहिए।
समापन। आकाश ने महिमा की मार्गदर्शन में आकर एक नई ऊर्जा और नई आशा के साथ वापसी की यात्रा की। उसने आशा की दुनिया को और भी सुंदर बना दिया और सभी को एक साथ मिलकर उसमें भाग लेने का मौका मिला। नैरा।
तुमने हमें एक नई आशा की दुनिया दिखाई है, आकाश।
आकाश।
हर किसी को अपने सपनों की पूर्ति का अवसर मिलता है, बस हमें उसे पहचानना होता है।
उत्कृष्ट निष्कर्ष। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि जीवन में आशा और सपने हमें आगे बढ़ने की ऊर्जा प्रदान करते हैं। चुनौतियों का सामना करना और आगे बढ़ना हमें अधिक सकारात्मक और मजबूत बनाता है। आशा की दुनिया हमें यह सिखाती है कि सपनों का पीछा करना हमारे जीवन को समृद्धि और संगीत से भर देता है।